हलो स्टुडेंट्स वेलकम टॉपर्स विलेज और आज हम देखेंगे चैप्टर नंबर टैन क्लास टैन सर्कल्स के इंपोर्टेंट कोशन्स ठीक है तो इससे पहले आपने देख लिया हुगा अभी तक नाइन चैप्टर्स के हमने इंपोर्टेंट कोशन्स कवर कर चुके है और अगर आपको NCRT में किसी भी क्वेशन में डाउट तो आपको इस चैनल पर सारे की सारी क्वेशन्स का सोलिजन मिल जाएगा ठीक है तो अभी चालू करते हैं सर्कल्स एक छोटा सा चैप्टर लेकिन अब देखो छोटा चैप्टर का फाइदा यह है कि क्वेशन्स भी लिमिटेड ही होते हैं ठीक है तो एक्सराइज जो 10.1 है उसमें और उससे पहले कोई खास इंपोर्टेंट है नहीं इसमें गिनी चिनी दो तीन थियोरम से वह आप याद रख लो हाँ तो यह इंपोर्टेंट है इसका प्रूफ आ जाता है कई बार आ चुका है हम आगे बढ़ते हैं आजा इसी से रिलेटेड यहाँ पे कुछ एक और इनफोर्मेशन दी गई है कि यह जो चीज ना कि इसके बाद में यह प्रूव करने का अगर आप यह यहां तक प्रूव कर दोनों ट्रैंगल सो कॉंकरेंट प्रूव कर देते हो उसके बाद में यह प्रूव करने में कोई दिक्कत नहीं होती है तो आप यह वाला ना यह जो यह जो डेरिवेशन यह जो इसका प्रूफ है यह मतलब ठेहरम पूरी इंपोर्टेंट है यह देख लेना उसके साथ में यह कि जो कॉरोलरी है जो रिमार्क्स है यह भी इक्वल हो जाते हैं आगे बढ़ते हैं एक्जामपल नमबर टू पर एक्जामपल नमबर टू यह इंपोर्टेंट है उसके बाद में एक्जामपल नमबर थरी यह भी इस बार इंपोर्टेंट हो गया है उसके बाद यहाँ पर आते हैं एकसाइज 10.2 एकसाइज 10.2 गें दर कौशन नमबर वन डेटा का कौशन है एक डेटा का कौशन आ जाता है और उसके बाद में कौशन नमबर 7 कौशन नमबर 8 फिर बाद में 11 12 13 ये 5 कौशन इधर की तरब इंपोर्टेंट है तो देखो आप मलबकुल मिलाकर यह कुछ कुछ कौशन है पर्टिकुलर बस एक ही तरीका यहां पर लगता रहता है कि यहां से अगर हम टेंजिन बनाते तो यह यह लेंथ बराबर होती है बस यही इसी तरीके तुक आसपास यह सारे कौशन बनते है अपने तो मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर अगला जो चेप्टर अपना कंस्ट्रक्शन उसके इंपोर्टेंट कॉशन्स लेकर है ठीक है थैंक यू वेरी मच्च